एकेसे वेकती जिसे आज बास्केटबोल का भगवान माना जाता है जिस तरह हमारे भारत देश में सचिन तिंदुलगर को किरकेट का भगवान माना जाता है मैं बात कर रहा हूँ माइकल जोर्डन के बारे में जिसे आप साइच जानते होंगे माइकल जोर्डन ने 1982 में रोकी का आवार्ड जीता और 1984 में उन्हें NBA में सिकागो बूल्स टीम के लिए चुना गया माइकल जोर्डन अमेरिका के एक मात्र सरण पदक जीतने वाले वेकती हैं तो चलिए दोस्तो इस वीडियो के मादम से हम जानते हैं माइकल जोर्डन से जुड़े कुछ रोचक तथे और उनकी सफलता के बारे में तो बने रहे हैं वीडियो के लास्ट तक और इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ताकि हर वीडियो आपके पास टाइम से पहुँच जाए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले माइकल जोर्डन के बच्पन के बारे में कुछ जान लेते हैं माइकल जोर्डन का जनम 17 फरवरी 1963 को ब्रुकलिन नियोर्क में हुआ था वह एक बहुती गरीब प्रिवार से थ रखता वैं शुरू से ही बड़ी सोच रखते थे और जियोन में आगे बढ़ने के लिए हमेशा परियर्तन करते रहते थे माइकल जोर्डन के पिता का नाम जैम्स और उनकी माँ का नाम डिलोरिस है माइकल जोर्डन जब 13 साल के थे तब उनके पिता ने उन्हें बुलाया और एक पुराना यूज किया हुआ कपड़ा देकर बोले कि अच्छा वेटा ये बताओ इसकी कीमत क्या होगी माइकल थोड़ी देर सोचने के बाद बोले ये एक डोलर का तो होगा तवी पिताने का कि कुछ भी करके बजार में जाकर इस कपड़े को दो डोलर में बेच जा माइकल जोड़न ने उस कपड़े को अच्छे से धो दिया और फिर घर पर आईरन ना होने के कारण वें उसे धेर सारे कपड़ों के नीचे सीधा करने के लिए रख दिया अगले दिन देखा कि कपड़ा पहले से अच्छा दिखाए दे रहा है उसके बाद उसने पास के रेलियो स्टेशन पर जाकर घंटों के मैनत के बाद उस कपड़े को बेच दिया और बहुत खुस हुआ घर आया और अपने पापा को पेसे दे दिये पंदरा दिनों के बाद उसके पापा ने ठीक वेसे ही एक कपड़ा ओर दिया और कहा कि जाओ इसे 20 डोलर में बेच के आओ माइकल थोड़ा आश्री होते हुए बोला इसके 20 डोलर कौन देगा पिता ने का एक बार कोशिस तो करो उसने फिर अपना दिमाग लगाया और भीद लिया छोटे बच्चे के पिता ने उस कपड़े के 5 डोलर एक्स्ट्रा भी दिये और इस तरह वो पुरानी टी स्रेट को 25 डोलर में बेचा खुशी खुशी घर आकर अपने पापा को बताया कुछ दिनों बाद उसके पिता ने एक और कपड़ा लाकर दिया इस बार क अगातार उस कपड़े को 200 डोलर में बेचने के लिए उस पर सोच विचार करने लगे कि इसे 200 डोलर में केसे बेचा जाए इस बार उसने 24 दिनों का समय लिया क्योंकि उससे समझ नहीं आ रहा था कि उसका दाम एक डोलर से बढ़ाकर 200 डोलर केसे किया जाए अचानक उसके दिमाग में एक आइडिया आया और वह तुरंत सहर चला गया उस दिन उस सहर में बहुती पॉपुलर एक्टर्स आई हुई थी उसने पुलिस का घेरा तोड़ते हुए एक्टर्स से ओटोग्राफ मागने चला गया मासुम से बच्चे को देखकर एक्टर्स ने मना नहीं कि गया और उस एक्टर्स ने उस कपड़े पर ओटोग्राफ दे दिये अगले दिन वहें बजार जाकर उस ओटोग्राफ वाली टी-सरट को 200 डॉलर में बेचल लगा और उसको लेने के लिए बहुंस से लोग इकठे हो गई भीड इतनी ज्यादा हो गई कि उस कपड़े को खर आशो आगे और वे बोले कि बेटा तुम अपने जिन्दगे में कुछ भी कर सकते हो इस बात को याद करते हो माइकल ने एक इंटर्विव में कहा जहां पर पोजिटिव सोच होती है वहां रास्ते अपने आप बन जाते हैं माइकल जोर्डन हमेशा इसकुल में बास्केट फोल कहला करते थे माइकल जोर्डन के बहुत की अच्छे खेल कि उजसे उनको बहुत सीविश्वव उद्लो से स्कॉलर्सिप का उफर आया बहुत सोचने के बाद माइकल जोर्डन ने अपने घर के पास रहना पसंद किया और North Carolina भी स्ववद्लाले को चुनहा पहले ही सेश माइकल के खेल करियर में एक वत ऐसा भी आया जब माइकल ने बास्केट बॉल से हटकर बेस्बॉल में रोची दिखाई लेकिन फिर उन्होंने बास्केट बॉल को ही अपने व्यवसाई खेल के तोर पर आगे बढ़ाया 1997 में माइकल ने अपने खेल से सन्यास ले लिया इसके बाद भी वे वासिंटन विजार टीम के ओनर रहे लेकिन ज़्यादा समय तक माइकल अपने आपको बास्केट बॉल से दूर नहीं रख पाए 2001 में उन्होंने फिर से वासिंटन विजार के लिए खेलना शुरू किया और लगातार दो वर्स तक इस टीम का हिस्सा बना रहे अंद में 2003 में माइकल ने खेल को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया माइकल एक खिलाडी तो है ही साथ वी वे एक सफल उद्यमी भी है वे चारलोट बॉबकर्स नामक कंपनी के मालिक भी है माइकल ने दो साधिया की माइकल ने पहली साधी शितंबर 1989 में की उनकी पहली पतनी का नाम जुआनिता वनोय था माइकल और जुआनिता के तीन बच्चे हैं जिनमें से दो लड़के मार्क्स जेम्स और जेफरी माइकल एक लड़के जैस्मीन है जिनके साथ उनका व्यावाज जीवन 17 साल चला और 2006 में उनका तलाग हो गया माइकल ने जुआनिता को तलाग के बदले 1618 करोड डोलर की रासी देनी पड़ी थी जो सन 2006 तक का सबसे बड़ा तलाग हर जाना था माइकल ने दूसरी साथिये 27 अपरेल 2013 को क्युबाई मोडल येवती प्रितों से की माइकल जोर्डन भामत रूप से सेरलोट बॉबकट्स के मालिक थे जोर्डन को बास्केट बॉल खेल का पूरा अधिकार दिया गया था जोर्डन के पिछली सफलता के बावजुद उन्होंने विपनन अभियानों में सामिल ला होने का फेसला लिया था सेरलोट बॉबकट्स के परती माइकल जोर्डन का बहुती बड़ा योगदान है 2012-13 के समय 66 मेच खेले गए थे जिसमें से बॉबकट्स ने 749 का रिकॉर्ड बनाया था इसको देखते हुए जोर्डन का कहना था कि वो रिकॉर्ड से बहुत खुस नहीं है और बहुती निरास है 21 मेच 2013 में जोर्डन ने बॉबकट्स का नाम होर्निट्स में बदलने का निर्ने लिया था और N.B.A. ने इसको 17 जुलाई 2013 को मंजूरी दे दी थी माइकल के पिता ने माइकल को हमेशा जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेहना दिये माइकल जोर्डन के पिता ने कहा है कि जीवन में आगे बढ़ने के लिए अनुसासन होना बहुत ही जरूरी है और माइकल जोर्डन जीवन में हमेशा आगे बढ़ने का यह प्रेहतन कर दे थे माइकल जोर्डन का कहना है कि अगर आप मेरी किसी कमजोरी को लेकर मुझे गेढने की कोशिस करेंगे तो मैं उसी कमजोरी को अपनी ताकत में बदल दूगा तो दोस्तो ये थी माइकल जोर्डन की संपूर्ण कहानी हम इनकी कहानी से प्रेणा लेकर जिवन में आगे बढ़ सकते हैं दोस्तो वीडियो केसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सिस्क्राइब कर दीजिए ताकि एसे वीडियो आपके पास आते रहें तो चलिए दोस्तो इजाज़त दीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद